जो लास्ट क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था ऑप्टिकल पाथ, और if there is some medium जिसका लेंथ x है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, तो अगर कोई रेज इससे पास किया तो ज्योमेट्रिकल पाथ, ज्योमेट्रिकल पाथ तो x है, बट इसका ऑप्टिकल पाथ हम लोग कहेंगे म्यू एक्स होगा। कहने का मतलब कि इस लेंथ को अगर हम वैक्यूम के लेंथ से रिप्लेस कर दें तो ये इफेक्टिवली वैक्यूम में म्यू एक्स डिस्टेंस का पाथ के बराबर होगा। मतलब लाइट रेज इसमें एक्स डिस्टेंस चलने के बाद जितना फेज चेंज होगा वही फेज चेंज वैक्यूम में म्यू एक्स डिस्टेंस चलने के बाद होगा। ठीक है ना, समझ में आया? तो इसको ऑप्टिकल पाथ कहते हैं। हालाँकि फेज चेंज में मैंने कहा था इसको किससे रिलेट किया था, टाइम से, कि जितने टाइम में ये चला उतने ही टाइम में वैक्यूम में कितना चलेगा। बिकॉज फिर से मैं बता रहा हूँ, हम लोग फेज चेंज लिखते हैं ओमेगा इंटू डेल्टा टी, क्योंकि वेव किसी भी मीडियम में चल रहा है ओमेगा सेम होगा तो इक्वल टाइम में इक्वल फेज चेंज होगा, इसलिए हमने ऐसा बताया। कोई कहेगा सर आप तो के डेल्टा एक्स भी लिखते हो पाथ फेज चेंज के लिए। यस, क्या ये इससे भी आप प्रूव कर सकते हो कि दोनों केस में सेम होगा? तो अगर मान लो मैं बात करूँ कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वाले पाथ में चल रहा है तो उसका के डैश जो हो जाएगा वो अलग हो जाएगा, टू पाई लैम्डा डैश हो जाएगा, है ना। तो इसमें अगर पाथ चेंज लिखेंगे तो मैं लिखूँगा के डैश इंटू एक्स। के डैश क्या हो गया, इस मीडियम का के, क्या लिखोगे टू पाई बाई और लैम्डा डैश उस मीडियम में ये, एंड पता है लैम्डा डैश क्या हो जाएगा बच्चों, लैम्डा बाई म्यू। तो अगर वैक्यूम में चलेगा तो वैक्यूम का के ये हो गया, तो वैक्यूम का पाथ ये होना पड़ेगा, ऐसे भी प्रूफ कर लिया। चलो देन उसके बाद हम लोग डिस्कस किए कि if there is a glass slab या mica sheet हमने किसी slit के आगे पुट कर दिया, so if light rays are coming from this slits, ये एक्स्ट्रा पाथ चलेगा, ये टी थिकनेस चल रहा है म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में, तो इफेक्टिवली इसने चला है म्यू टी, जबकि यहाँ वाला रेज भी तो टी तो चला ही है, तो एक्स्ट्रा पाथ कितना चला है तो म्यू टी माइनस टी, समझा? एंड then ये जस्ट क्विक रिवीजन है जो अभी लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था। कुछ बच्चे हैं जो पहले निकल जाते हैं, हालाँकि अभी तो कुछ ही बच्चे आए हैं, थर्टी वन, तीस ही बच्चे हैं अभी तो। तो इसमें हमने बताया था कि एस वन एस टू अगर सेम फेज में है बट सेंट्रल पॉइंट पे central maxima नहीं बनेगा, है ना। Central maxima क्यों नहीं बनेगा? Because ये ज्यादा फेज से आ रहा है, ये कम फेज से जा रहा है, because इसने इतना चला है। सो central maxima कितना शिफ्ट होगा, क्या होगा, किधर शिफ्ट करेगा, ये हमने डिस्कस किया था। तो सर्टेनली तुम्हें अब समझ में आ सकता है कि central maxima will shift in upward direction. Why? Because इस केस में ये थोड़ा कम चलेगा ज्योमेट्रिकली और इसको ज्योमेट्रिकली ज़्यादा चलना पड़ेगा। ये जो एक्स्ट्रा चल रहा है वो इसके एक्स्ट्रा से कंपनसेट हो जाएगा। तो central maxima will shift. Formula भी निकाला था कितना शिफ्ट होगा, ठीक है। मान लो वो फॉर्मूला नहीं याद है तो बहुत इजीली बता दोगे कि जितना ये एक्स्ट्रा चला, ये कितना एक्स्ट्रा चला है, डी साइन थीटा, ये एक्स्ट्रा कितना चला है, mu minus one into T. So ये दोनों कंपनसेट करेगा तो ये इक्वल हो जाएगा। So D into sine theta को लिख लेंगे tan theta y upon D mu minus one into T. मतलब वो पॉइंट ले रहे हैं जहां पे दोनों का पाथ डिफरेंस इफेक्टिवली इक्वल हो गया। So y comes out as mu minus one T capital D upon D. So all fringes will shift by this distance. ये हमने प्रूफ किया था। क्या बताओ इस इतने तक में किसी को दिक्कत? सब एक सवाल ले रहे हैं।
Parallel rays are incident normally to the slit plane S1, S2. इसके आगे हमने रख, रख दिया एक स्लैब T1 थिकनेस का म्यू वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का। इसके आगे रख दिया T2 थिकनेस का म्यू टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का, और पूछा कि central maxima forms at center point, मतलब central maxima does not shift. So what is the relation between mu one, T one, mu two, T two? क्या रिलेशन होगा, है ना? This distance is d, this distance is capital D. तो इसमें सबसे बड़ा मिस्टेक्स क्या करते हैं बच्चे, मैंने कहा कि कोई central maxima शिफ्ट नहीं हुआ, सेंटर पॉइंट पे बना, मतलब ये फेज, ये और ये दोनों सेम फेज में पहुँचा है, ऑप्टिकली दोनों का पाथ सेम है। तो देखना कि कौन सा आंसर सही है। मनस्वी बताना, कनेक्टेड हो?
हाँ सर।
और अच्छा मैंने ये भेजा था, क्या कहते हैं, पीडीएफ, तो इसके नीचे लगता है लिखते हैं वो नहीं आता है ना। Which one will be correct? क्या बात है, मनस्वी ने सबसे पहले आंसर कर दिया। धनंजय सोच के बताना क्या होगा, which one will be correct?
लगता है कि वन करेक्ट है, ऐसा फील होता है कि वन करेक्ट है, but this is incorrect, this is correct, third is correct. ये एक्स्ट्रा कितना पाथ इंट्रोड्यूस कर रहा है, ये एक्स्ट्रा, इससे एक्स्ट्रा कर सकते हैं। अगर मान लो ये स्लैब हमने पुट किया तो रेज में एक्स्ट्रा पाथ कितना प्रोड्यूस कर रहा है, म्यू वन टी वन नहीं, टी वन तो ऑलरेडी पाथ होता ही, जब अगर नहीं होता स्लैब तो टी वन तो चलता ही, तो एक्स्ट्रा पाथ इसने इतना प्रोड्यूस किया है अपर वाले ने, और नीचे वाले ने इतना प्रोड्यूस किया है, तो ये दोनों इक्वल होगा। और नहीं तो ऐसे भी कर सकते हो कि ये जब स्लैब पुट किया तो ये central maxima ऊपर चला गया, कितना चला गया, mu one minus one into T one D by D, इतना ऊपर चला गया। अब इसको अगर पुट करेंगे तो उतना ही नीचे आ जाएगा, कितना नीचे आ जाएगा, mu two minus one T two D by D. चूँकि ये इफेक्टिवली शिफ्ट नहीं हुआ तो जितना ऊपर गया उतना ही नीचे आ गया, इसलिए इक्वल साइन कर दिया और ये आ गया। सो आई होप कि सबको समझ में आ गया, थर्ड इज करेक्ट आंसर। ने पूछा there are, uh, wave are incident normally to the slit plane, that means S1 S2 are in same phase. अभी तक जितने सवाल किए हमने यही किया है। S1 के आगे स्लैब रख दिया, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थिकनेस दे दिया है, सेंटर पॉइंट पे जो दोनों वेव पहुँच रहा है दोनों slit से, उसके बीच का फेज डिफरेंस कितना है। कहोगे सर पहले मुझे क्या निकालना पड़ेगा, path difference. So you will say that कि सर दोनों ने ज्योमेट्रिकली तो इक्वल डिस्टेंस चला है, इक्वल पाथ चला है, बट ऑप्टिकली ये वाला ज्यादा चला होगा। So for the centre point path difference S one ने mu one minus one into T one इतना चला है, है ना। सो पाथ डिफरेंस इतना हो जाएगा mu one zero point five into two micrometer, that is equal to one micrometer. One micrometer extra चला है। मैंने पूछा फेज डिफरेंस क्या है, फेज डिफरेंस हो जाएगा delta phi equal to two pi by lambda, lambda is 500 nanometer into delta x 1 micrometer. अब तो ये करने आता ही है, कितना हो जाएगा two pi divide by 500 into ten to the power minus six, यहाँ पे ten to the power minus nine, कितना हो गया बच्चों 4 पाई। सही लिखा क्या? सो सेंट्रल पॉइंट पे क्या होगा, सेंट्रल पॉइंट पे मैक्सिमा होगा या मिनिमा होगा in this condition?
Maxima.
Central point पे मैक्सिमा होगा, ठीक है ना। अब सवाल ये आता है कि मैक्सिमा होगा और जब हमने लाइट रेज इंसिडेंट कराया तो first maxima, second maxima, third maxima सब तो एक ही जैसा दिखता है, सबका इंटेंसिटी सेम सेम है। So how will you realise that कि यहाँ जो मैक्सिमा वो सेंट्रल मैक्सिमा नहीं है, ये फर्स्ट सेकेंड थर्ड मैक्सिमा, मतलब सेंट्रल मैक्सिमा यहाँ पे नहीं है, ये कैसे पता करें? एक्चुअली अगर हम लोग देखेंगे तो सारे मैक्सिमा एक जैसा दिखेगा। और यहाँ पे कौन सा मैक्सिमा है? अगर ये slit नहीं रहता तो सेंट्रल मैक्सिमा होता फर्स्ट यहाँ, सेकंड यहाँ,
सेकेंड, सेकेंड maxima है।
फिर नीचे वाला फर्स्ट सेकंड। तो एक्चुअली अगर हमने ये पुट किया तो सेकंड मैक्सिमा, ये मैक्सिमा उठ करके यहाँ चला गया है, the whole fringe shifts up. चलो अब बात ये कर रहे हैं कि हमें कैसे पता चला कि सेंट्रल मैक्सिमा यहाँ नहीं है।
तो ये जनरली कहीं पे लिखा नहीं रहेगा, हम तुझे बहुत कम जगह मिलेगा। How to locate central maxima, कि यही central maxima. तो अब समझा रहा हूं, अगर मोनोक्रोमेटिक लाइट से हमने देखा तो ये पॉइंट पे हम नहीं डिस्टिंग्विश कर पाएंगे कि कौन सा central maxima है, कौन सा फर्स्ट मैक्सिमा है, कौन सा सेकंड मैक्सिमा है। सारे मैक्सिमा एक जैसा दिखेगा, सारा मिनिमा एक जैसा दिखेगा। सो क्या करते हैं, experiment is performed with white light. Experiment को क्या करते हैं, व्हाइट लाइट से करते हैं। अभी तक किससे कर रहे थे, मोनोक्रोमेटिक सोर्स।
Monochromatic.
कहोगे सर आप डायरेक्टली व्हाइट लाइट पे आ गए, व्हाइट लाइट में तो कितने सात कलर हैं, अलग अलग वेवलेंथ है, है ना। तो पहले दो कलर वाला मैं डिस्कस कर लेता हूं और फिर व्हाइट लाइट की बात करता हूं। ऐसे चलो मैंने स्टार्ट किया तो बता ही देता हूं। अगर बच्चों व्हाइट लाइट से तुम करोगे ना तो जस्ट अभी जब दो कलर का समझा रहा हूं तो उससे क्लियर होगा कि जहां central maxima होगा जिस पॉइंट पे भी, वहां पे सारे सेम फेज में पहुंच रहे हैं। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कहूं कि ये जो सोर्स है bi chromatic है, एक लैम्डा वन है और एक लैम्डा टू है, और अभी मैं ऐसे इंसिडेंट का है, सारे बच्चे ध्यान से देखना। अब देखो इसका यहां से और ये, ये दोनों तो यहाँ सेम फेज में पहुंचेगा, there is no doubt, equally distance चला है। अब हम करते हैं बात फर्स्ट मैक्सिमा जहां कहते थे, तो लैम्डा वन के लिए फर्स्ट मैक्सिमा कौन सा हो जाएगा, कितने डिस्टेंस पे लैम्डा वन के लिए होगा first maxima, y one is equal to lambda one capital D by small D, जबकि लैम्डा टू के लिए कोई और पॉइंट होगा maxima, lambda two capital D by D. बताओ ये दोनों का मैक्सिमा अलग अलग पॉइंट पे होगा कि नहीं? तो अगर बाइक्रोमेटिक सोर्स यूज करेंगे, है ना, तो इन that case जहां पे एक का मैक्सिमा है तो दूसरे का मैक्सिमा नहीं रहेगा, जहां पे एक का मिनिमा है वहां पे दूसरे का मिनिमा नहीं होगा। समझा क्या?
तो इस केस में अगर मैं पूछूँ कि मैक्सिमा जो मान लो कि एक लैम्डा वन के कारण जो मैक्सिमा आ रहा है तो वहाँ पे दूसरे का मैक्सिमा नहीं है, तो ऐसा नहीं होगा सिर्फ एक मतलब मैक्सिमा फिर ब्राइट फिर डार्क फिर ब्राइट, ऐसा नहीं होगा। लेकिन जहाँ central maxima है वहाँ तो दोनों का मैक्सिमा कोइंसाइड ही करेगा। तो ये तो हम दो लाइट की बात की है, तीन लाइट लेंगे, चार लाइट लेंगे, है ना, तो वो कोइंसाइड नहीं करेगा, सिर्फ central maxima कोइंसाइड करेगा और बाकी मैक्सिमा एक दूसरे से मैच नहीं करेंगे। बाकी मिनिमा की जब बात करेंगे तो किसी एक का मिनिमा है तो वहाँ पे दूसरे का मिनिमा नहीं होगा। और अभी मैं एक सवाल लेता हूँ, जैसे मैं अभी ले लेता हूँ एक बच्चों, लैम्डा वन अगर ले लिया सपोज 500 नैनोमीटर और लैम्डा टू ले लिया 700 नैनोमीटर, है ना। S one and S two are in same phase, normally incident कराए हम। डी इज इक्वल टू ले लिया कुछ 1 मिलीमीटर और कैपिटल डी बहुत परेशानी में करूँगा 1 metre. So locate point where there is complete dark minima. Complete dark minima तुम्हें निकालना है। Can you find that? किस पॉइंट पे कंप्लीट डार्क मिनिमा होगा? मतलब कंप्लीट डार्क कहने का मतलब दोनों का मिनिमा क्या होना चाहिए? Minima of both should, should coincide. Tejas, समझ में आ रही है मेरी बात?
हाँ सर।
बिकॉज अगर फर्स्ट मिनिमा की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, मान लो फर्स्ट मिनिमा 500 लैम्डा के कॉरस्पॉन्डिंग है, तो 500 लैम्डा कितना होता था, capital D by small D, और दूसरे का फर्स्ट मिनिमा होगा 700 into capital D by small D. जहाँ पे इसका मिनिमा है जिस पोजीशन पे इसका दूसरे का मिनिमा नहीं होगा, तो वहाँ पे कुछ इंटेंसिटी रहेगा, एनर्जी रहेगा, तो कंप्लीट डार्क नहीं होगा। मैं मानता हूँ कि suppose nth minima two n plus one और इसका mth minima ये जो है कोइंसाइड कर रहा है। अगर कोइंसाइड करा तो ये डिस्टेंस इक्वल होगा। जिसे सपोज़ इसका सेवंथ, इसका fifth kind of thing. Minima का ही लिखते हैं ना पोजीशन, और यहाँ टू भी होता है, सॉरी कोई बताया नहीं मुझे। अभी सही लिखा?
हाँ सर।
तो बताओ कि कौन सा पोजीशन होगा। तो बच्चों यहाँ पे देखो two n plus one divide by two m plus one कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सेवन बाई फाइव। मतलब वो पॉइंट पे कोइंसाइड करेगा जहाँ पे टू एन प्लस वन का वैल्यू सेवन हो जाएगा और टू एम प्लस वन का वैल्यू फाइव हो जाएगा। दैट मीन्स वो पॉइंट जहाँ पे कोइंसाइड करेगा मिनिमा वो आएगा टू एन प्लस वन का value seven into five hundred into one metre divide by two D is one millimetre और ये nanometre ten to power minus nine. ये पॉइंट होगा जहाँ पे इसका मिनिमा और इसका मिनिमा कोइंसाइड कर जाएगा। या इस इक्वेशंस में अगर पुट करना है तो ये वैल्यू फाइव पुट कर दो। समझा क्या? So this is your answer. Rishabh clear हुआ? मैं इसमें भी बात कुछ बताने वाला हूँ।
Yes sir.
अच्छे से रियलाइज हुआ कि हाँ ये पॉइंट पे दोनों का मिनिमा कोइंसाइड करेगा। मैं कहूँ कि यहाँ central maxima है, फिर क्या है किसी एक का मैक्सिमा है बट दूसरे का वहाँ पे मैक्सिमा नहीं है। ऐसे करते करते मिनिमा की बात करें, एक पॉइंट आएगा जहाँ पे दोनों का मिनिमा कोइंसाइड कर रहा है, इसका सेवंथ, इस दूसरे का फिफ्थ काइंड ऑफ। तो यहाँ कंप्लीट डार्क है, तो ये डिस्टेंस मैंने बता दिया, ये वाला डिस्टेंस है। नेक्स्ट कितना पे होगा? पहला कंप्लीट डार्क, दूसरा कंप्लीट डार्क कितने डिस्टेंस पे होगा? गौरव कोई मैसेज करे कितना होगा, कितना पुट करें next complete dark. Next solution, इसका इंटीग्रल सॉल्यूशंस क्या होगा? टू एन प्लस वन। पहला सॉल्यूशन होगा this is equal to seven, दूसरा this is equal to five. देखते हैं कुछ बच्चों ने किया है। किरण खरनार, ऋषभ, सब धोखा खा गए। बच्चे बोल रहे हैं सर इसका पहला सॉल्यूशन सेवन और फाइव, दूसरा सॉल्यूशन फोर्टीन एंड टेन। बच्चों ये एक ऑड नंबर है, ऑड नंबर, तो fourteen will not be the solution. So next solution हो जाएगा ट्वेंटी वन और फिफ्टीन, ये ध्यान देना है। समझा क्या? ये सारे बच्चे धोखा खाते हैं, हम भी खा सकते हैं जल्दीबाजी में। So two N plus one का वैल्यू नेक्स्ट जो होगा वो श्रीतोष ने बताया, सही बताया। नेक्स्ट होगा ट्वेंटी वन और two M plus one fifteen. ये वाला सॉल्यूशंस नहीं होगा because this is odd number. तो ये क्लियर हुआ मनस्वी? अब देखो हमने अभी कंप्लीट डार्क पूछा था कहाँ कहाँ होगा, है ना, तूने निकाल लिया। अब इस चीज को समझना, अगर हमने लैम्डा वन दिया होता 500 नैनोमीटर और लैम्डा टू दिया होता 600 नैनोमीटर, लिसन, और मैं पूछता कि बताओ बच्चों कंप्लीट डार्क मिनिमा कहाँ होगा, at what Y can you find that, at what positions there will be complete dark minima?
Three thousand D by two D.
सोच के बताना। Two M plus one lambda one capital D by D is equal to two M plus two N plus one lambda two capital D by D. Two M plus one, ये एम एन से ज्यादा मतलब नहीं है, that is equal to lambda two by lambda one, six by five. Is there any solution? Will you get any solution of this equation? There is no solution. क्या कोई सॉल्यूशंस मिल रहा है क्या? This is equal to six का होगा, ये सिक्स कैसे होगा, ये तो ऑड नंबर है।
समझ में आ रहा है कुछ? ये जो रेशियो आया किसका आया है? इवन और ऑड का रेशियो है। You will not get any solutions. Mathematics तो तुम्हारा स्ट्रांग है। That means we will not get any dark minima, complete dark minima. ठीक है, तो ये तो बच्चों देखो बस ये दो ऐसा ले लिया और कोई कंप्लीट डार्क मिनिमा नहीं मिल रहा है। सिमिलरली मैक्सिमा कहीं पे कोइंसाइड करेगा, एक का करेगा दूसरे का नहीं करेगा। और इमेजिन कि जब हम दो लाइट ये डिस्कस किए तो एक का जहाँ पे मैक्सिमा होगा दूसरे का मैक्सिमा नहीं होगा। मान लो कि यहाँ पे पहले किसका मैक्सिमा आएगा, 500 का या 600 वाला? 500 वाला मैक्सिमा पहले होगा और फिर 600 वाला मैक्सिमा होगा, ऐसे ऐसे जाएगा। और you know that कि ये डिस्टेंस इतना छोटा रखते हैं तो फ्रिंज विड्थ मोनोक्रोमेटिक के कारण कितना छोटा आता है, और उस छोटे में भी ये दोनों का अलग-अलग पॉइंट पे मैक्सिमा होगा। तो ये रियलाइज करना, फाइंड करना बड़ा मुश्किल है। और अगर मैं अब बात कर दूँ व्हाइट लाइट को इंसिडेंट करा दिया, व्हाइट लाइट, व्हाइट लाइट में तो सारे कलर्ड हैं, इधर तो सब मिक्सड अप होगा, मतलब बहुत क्लियरली नहीं दिखेगा कि रेड का मैक्सिमा कहाँ है, ब्लू का मैक्सिमा कहाँ है, बहुत मुश्किल होगा देखना, बहुत पास पास सब होंगे। अगर मैं पूछूँ कि central maxima के बाद जो पहला मैक्सिमा किसका होगा, रेड का या वायलेट का? स्वाति किसका होगा central maxima का? अगर हम व्हाइट लाइट यूज किए, हाँ बोलो स्वाति।
वायलेट वायलेट का होगा।
वायलेट का होगा, वायलेट का वेवलेंथ छोटा है, रेड का बाद में होगा।
वायलेट।
तो अगर मैं मैक्सिमा की बात करूँ तो क्या कोई मैक्सिमा ऐसा होगा जहाँ पे सारे मैक्सिमा कोइंसाइड कर रहा हो, सबका मैक्सिमा? वो पॉइंट्स तुम्हें नहीं मिलेंगे, कंटिन्यूअसली वेवलेंथ स्प्रेड है। सो सिर्फ एक सेंट्रल पॉइंट ही होगा, central maxima ही होगा जहाँ पे सारे मैक्सिमा एक साथ सबका मैक्सिमा कोइंसाइड करेगा, और बाकी किसी भी मैक्सिमा पे किसी का मैक्सिमा होगा तो किसी दूसरे का नहीं होगा। तो अगर हम व्हाइट लाइट से यूज करेंगे तो central maxima पे white fringe, white bright fringe दिखेगा, सबका मैक्सिमा व्हाइट कलर का दिखेगा ये। और बाकी जगह पे किसी का रेड होगा तो वहाँ पे किसी ब्लू, किसी और का भी थोड़ा मिक्स रहेगा। So white maxima, white broad bright spot सिर्फ और सिर्फ central maxima पे दिखेगा। Are you getting my point Shritosh?
Yes sir.
तो अगर मैं पूछूँ अब हम पिछले ये पे जाते हैं, ये जनरली बहुत कम जगह पे ये सब मेंशन रहता है। कहाँ पे कहा था ये, यहाँ पे तुम्हें क्या दिखा था एक्चुअली, अभी हम लोग थ्योरी से जब डिस्कस कर रहे थे, ये था सेकेंड मैक्सिमा, और हमने कहा था कि यार मुझे तो पता है सारे मैक्सिमा एक जैसा दिखेगा, क्यों मैं इसको सेकंड कहूँगा, क्यों मैं कहूँगा कि central maxima ये है, व्हाई वी विल से। तो तुम कहोगे ठीक है सर कोई बात नहीं, एक काम करता हूँ, ये जो सोर्स है ना हटा देता हूँ, मैं व्हाइट लाइट का सोर्स यूज कर लेता हूँ। जब व्हाइट लाइट का सोर्स यूज करोगे तो यहाँ पे व्हाइट ब्राइट मैक्सिमा दिखेगा, बाकी जगह का मैक्सिमा जो अलग अलग दिखेगा। ये है, समझा क्या मतलब, ये है तुम्हारा central maxima. चलो इसमें बहुत सारा टाइम हमने दे दिया। और ऋतुजीत क्या लिखा? नो सर मैं नहीं समझा, मैंने क्या पूछा था?
नहीं सर, मैंने तो नहीं देखा है सर।
अच्छा, कोई सॉल्यूशंस नहीं मिलेगा उसका तुमने लिखा था, ठीक है। नेक्स्ट, अब एक फेवरेट सवाल मैं कर रहा हूँ, ये मेरा फेवरेट सवाल है बच्चों, ये बहुत कॉन्सेप्ट क्लियर करेगा। रिकॉर्डिंग चालू है, यस, ये बहुत ही अच्छा सवाल है। ये डिस्टेंस है डी और ये डिस्टेंस इक्वल है, वो थोड़ा ऊपर नीचे दिख रहा है, ये सेंट्रल पॉइंट है। लिखो, in a YDSE setup, in a YDSE setup, in a YDSE setup monochromatic light is incident normally to the slit plane, मतलब S1 और S2 अभी सेम फेज में है। Intensity due to single slit, intensity due to single slit Intensity due to single slit on the screen is I naught. So central maxima पे अगर अभी हम लोग, अ, ये नहीं पुट किए हैं mica शीट, तो central maxima पे इंटेंसिटी कितना होना चाहिए होगा फोर आई नॉट, है ना। देखो now a mica sheet of thickness T, a mica sheet of thickness T, refractive index mu is placed in front of, is placed in front of upper slit. It is found that intensity intensity at central point is equal to I naught. If, if second minima is above center point, if second minima is above center point while, while third maxima is below, below center point, then find possible value of T.
ये बच्चों अच्छा सवाल है, जो ये आज सीख लिया मतलब आज का क्लास सफल रहा उसका। इस पॉइंट पे इंटेंसिटी आई नॉट है तो हम लोग कहेंगे resultant I naught is equal to I one plus I two plus two root I one I two cos phi. तो यहाँ से कॉस फाई कितना आ जाएगा? माइनस हाफ। तो इससे तुम बताओगे कि क्या-क्या हो सकता है। कॉस फाई माइनस हाफ का मतलब क्या होता है? टू पाई बाई थ्री होता है। और कौन सा होता है? फोर पाई बाई थ्री होता है। और कौन सा होता है? ऐसे वैल्यूज होंगे। अब बताना, करा सेकेंड मिनिमा ऊपर है, सेकेंड मिनिमा यहाँ पे, तो सेकेंड मिनिमा पे कितना फेज डिफरेंस रहा होगा दोनों के बीच में? मतलब यहाँ पे फेज डिफरेंस है थ्री पाई, इजंट इट?
हाँ सर।
यहाँ पे फेज डिफरेंस है थ्री पाई, तो क्या यहाँ पे टू पाई बाई थ्री होगा क्या? और थर्ड मैक्सिमा इधर है, थर्ड मैक्सिमा नीचे है, इसका मतलब यहाँ पे फेज डिफरेंस कितना है? सिक्स पाई का। First maxima two pi, second पे फोर पाई और थर्ड पे सिक्स पाई। सवाल समझ में आया कुछ? मतलब इस पॉइंट पे जो फेज डिफरेंस होगा वो थ्री पाई से लेकर के सिक्स पाई के बीच का होगा, तो ना तो ये होगा ना तो ये होगा। तो बताओ कौन सा होगा?
टेन पाई बाय थ्री से एटीन पाई बाय थ्री के बीच।
तो हाँ तो सबसे पहले थ्री पाई थ्री पाई का मतलब क्या हुआ बच्चों? ये टू पाई चला गया, अब पाई यहाँ आ गया। अब यहाँ पे है, इसके बाद कॉस निगेटिव है तो कितना होगा? Pi plus pi by three है ना? तो three pi plus pi by three इसमें निगेटिव होगा ना? सही लिख रहा हूँ ये? मतलब इसमें टू पाई ऐड करते जाओ तो टू पाई ऐड करोगे तो ये तो नहीं होगा, ये होगा। Four pi by three plus two pi, और कौन सा होगा? टू पाई बाई थ्री और प्लस फोर पाई, और कौन सा होगा? Four pi by three plus four pi, is it correct? ये तीन वैल्यूज होंगे। ट्रिगोनोमेट्री तुझे आता है, सही लिखा कि नहीं लिखा?
सर ये लास्ट वाला पॉइंट नहीं समझा।
अरे कॉस कॉस माइनस वन कब कब होता है? Pi minus pi by three पे और
सेकेंड और third quadrant pi plus pi by.
अब ये दो जगह पे निगेटिव है, एक राउंड चला, फिर एक बार और राउंड होगा तो इसमें टू पाई ऐड करते जाओ, प्लस टू पाई, इसमें भी टू पाई, फिर इसमें फोर पाई, इसमें फोर पाई।
हाँ सर क्लियर हो गया।
तो ये क्या, ये ऑप्शंस है क्या इसमें टू पाई ऐड किया तो? नहीं है, बिकॉज वो थ्री पाई से क्या है, कम है। ये ऑप्शन है क्या? हाँ है, ये थ्री पाई से ज्यादा है तो ये ऑप्शन होगा, फिर ये दोनों का एडिशन होगा, फिर ये तीनों का एडिशन होगा।
हाँ।
तो मैथमेटिक्स तो यार तुझे ज्यादा आता है, तो this this and this clear हुआ क्या
हाँ सर।
श्रीतोष? सो ये बहुत अच्छा सवाल है, बहुत ही अच्छा सवाल। मैथमेटिक्स का भी यूज है, और मैथमेटिक्स तो छोटा सा है यार, तुम लोग तो ब्रिलियंट हो मैथ में। सो जो फेज डिफरेंस आया था डेल्टा फाई, डेल्टा फाई वो तुम लोगों ने कहा कि सर ये होगा pi plus pi by three plus two pi, ये बताया, ये होगा pi minus pi by three plus four pi, ये एक ऑप्शन होगा pi plus pi by three plus four pi, ये एक ऑप्शन होगा।
बट मैंने तो पूछा है कि टी क्या होगा, तो फेज डिफरेंस इतना है तो what is the path difference, delta x कितना लिखेंगे? जैसे इसकी बात कर लेते हैं, तीन छ तीन नौ दस, ten pi by three. Suppose इसकी पहली बात करता हूँ, delta x is ten pi by three, two pi by lambda is equal to this, k delta x is equal to this, delta x is equal to five lambda by three, और डेल्टा एक्स कितना हो जाएगा बच्चों, mu minus one into T, that is equal to five lambda by three. ऐसे ही और इसके कारण पुट कर दो तो टी कितना हो जाएगा, five lambda by three into mu minus one. ये एक ऑप्शन होगा, फिर इसके कारण निकाल लोगे, इसके कारण निकाल लोगे, तो मल्टीपल ऑप्शन करेक्ट के लिए बहुत ही अच्छा सवाल हो। नेक्स्ट डालो ऑब्लिक इंसिडेंस। अभी तक जितने बार जितने सवाल हमने किए तुम लोगों को परेशान नहीं किया, सब में क्या किया, नॉर्मली slit को slit प्लेन पे इंसिडेंट कराया था लाइट को, लेकिन अब क्या करता हूँ, ऑब्लिक इंसिडेंस कराता हूँ। So rays are incident at certain angle, ठीक है, और ये एंगल ले लिया, suppose this angle is alpha, normal to the slit plane से अल्फा एंगल पे इंसिडेंट हुआ। क्या आप बता सकते हो क्या S one and S two, S one S two same phase में है क्या? क्या सेंटर पॉइंट पे central maxima बनेगा? क्या central maxima above the centre point होगा या बिलो द सेंटर पॉइंट होगा? Can you answer this questions?
सुयश मौर्य कनेक्टेड हो? क्या होगा? क्या सेंटर पॉइंट पे central maxima बनेगा अभी? स्वाति?
नहीं बनेगा।
नहीं बनेगा। तो तुम बता सकते हो कि central maxima ऊपर बनेगा या नीचे बनेगा?
ऊपर।
ऊपर बनेगा, क्या बात है, बहुत बढ़िया, ऊपर बनेगा। Because देखो ये अभी फेज ज्यादा है एस वन का, एस टू का फेज कम है। Because जो फेज एस टू का है वो इस पॉइंट का फेज है और ये यहाँ पे गया तो S one have greater phase है ना। अगर मैं बात करूं यहाँ, यहाँ पे सेम फेज है, सो अगर मैं पूछूं कि इस सेंटर पॉइंट पे जो आ रहा है तो इन दोनों के बीच में कितना फेज डिफरेंस है या कितना पाथ डिफरेंस है, तो कहोगे सर ये पाथ डिफरेंस है, है कि नहीं? What is the path difference between two wave reaching at center point? तो ये होगा, this distance is d। बच्चों ये एंगल अल्फा लिया है, सो कैन यू फाइंड कि this angle is alpha. ये 90 माइनस अल्फा है ना, ये, ये एंगल अल्फा, ये एंगल अल्फा है, तो ये 90 माइनस अल्फा, तो ये अल्फा हो गया। So this is d sin alpha, d sin alpha is the path difference. इस पॉइंट पे इतना होगा, तो ये लिख लो path difference at center point. If I ask you कि हमें ना एक ग्लास स्लैब पुट करना है रिक्वायर्ड थिकनेस का, सर्टेन थिकनेस का, सो दैट सेंटर पॉइंट पे central maxima बन जाए, तो वो रिक्वायर्ड थिकनेस क्या होगा, है ना, म्यू दिया हुआ है, तो व्हाट शुड बी टी, और किस slit के सामने हम वो ग्लास स्लैब पुट करें, एस वन के आगे या एस टू के आगे। To make the central maxima at center point, in front of which slit we should put the glass slab?
sir S two के आगे।
Yes.
बताओ मनस्वी, तुम्हारी बात मान लेंगे।
एस टू के आगे सर.
क्या बात है, ये सबको समझ में आ रहा है। ऋतुजीत, किरण, धनंजय, शुभम, बहुत बढ़िया। एस टू के आगे पुट करेंगे बिकॉज एस वन तो ऑलरेडी ज्यादा पाथ चला है, <clears throat> एस टू आराम फरमा रहा है, तो क्या करेंगे, एस टू के आगे पुट करेंगे। तो अगर मैं पूछूं कि ये कितना <clears throat> थिकनेस क्या होना चाहिए अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू दिया हुआ है,
D sine theta upon mu minus
तो कहोगे सर डी साइन अल्फा इसका एक्स्ट्रा पाथ है तो ये भी एक्स्ट्रा इतना करना चाहिए, तो ये म्यू इंटू टी लिखूं या mu minus one into T लिखूं?
Mu minus one into T.
ठीक है, तो ये जितना पाथ एक्स्ट्रा पाथ इंट्रोड्यूस करेगा इसके एक्स्ट्रा पाथ को कंपनसेट करना होगा। So T should be D by D sine alpha divide by mu minus one. तो लिख लेना, सवाल खुद से बनाओ। A glass slab of refractive index mu is placed, should be placed in front of one slit. What should be the thickness and in front of which slit we should put to make the central maxima at center point? अभी अगर मैं पूछूं central maxima कहाँ बनेगा, तो स्वाति ने बताया sir central maxima center point के ऊपर बनेगा। Yes, central maxima will form somewhere here. So सुनना, central maxima उस पॉइंट पे बनेगा। सो ये एंगल तुम देखोगे ना तो ये एंगल अल्फा होना चाहिए। ये मान लो थीटा एंगल पे बन रहा है, तो यहाँ पे अगर ये पॉइंट पे central maxima बन रहा है तो ये पाथ डिफरेंस हो जाएगा डी साइन थीटा और ये पाथ डिफरेंस है डी साइन अल्फा, तो ये दोनों इक्वल होना चाहिए। सो इसका एक ही ऑप्शन यहाँ पे होगा कि थीटा इक्वल टू क्या होना चाहिए, अल्फा होना चाहिए। तो सेंटर से ये जो लाइन आ रहा है उसी लाइन को बढ़ा दो, यहाँ पे central maxima बनेगा। आई होप कि ये समझ में आ गया होगा बात। तो मैंने ग्लास स्लैब का, अ, <clears throat> सवाल, अ, कर लिया, ऑब्लिक इंसिडेंस बता दिया कि कैसे निकालना है पाथ डिफरेंस। मैं कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं।
Lloyd mirror experiment, ठीक है, Lloyd mirror experiment. एक्चुअली जब YDSE हुआ ना बच्चों, जब यंग्स ने इस एक्सपेरिमेंट किया तो यंग्स ने क्या किया, एक ही सोर्स से दो कोहेरेंट सोर्स प्रोड्यूस किया। और मैंने बताया कि एक उन्होंने क्या किया था, ये कार्डबोर्ड लिया और एक स्मॉल होल यहाँ पुट किया, स्मॉल होल यहाँ पुट किया, and this is called pin hole, है ना। और हम ये भी कॉन्सेप्ट डिस्कस करने वाले हैं कि ये पिन होल का रेडियस अगर आर है, इसका भी रेडियस आर है, तो आइडेंटिकल slit है। अभी तक जितने सवाल करवाए हैं वो आइडेंटिकल slit का करवाए हैं, लेकिन अगर slit क्या कर दिया, चेंज कर दिया, slit का dimension अलग-अलग है, एक का रेडियस आर और एक का थोड़ा सा रेडियस टू आर है। चलो मैं अभी बोल रहा हूं तो बता ही देता हूँ, छोटा सा पॉइंट है। एक का रेडियस आर और एक का रेडियस टू आर, तो उसके कारण जो स्क्रीन होगा बच्चों, इस स्क्रीन पे ये सोर्स सिमेट्रिकली प्लेस्ड है। अब मैं डायग्राम उतना अच्छा नहीं बना पा, पा रहा हूँ। तो जो स्क्रीन होगा उस स्क्रीन पे जो लाइट वेव आएगा, इसके कारण इसके कारण, क्या वो लाइट वेव सेम इंटेंसिटी का आएगा दोनों सोर्स से या अलग-अलग इंटेंसिटी आएगा? अगर इसको एस वन कहूँ, इसको एस टू कहूँ, तो इस पॉइंट पे एक के कारण अगर इंटेंसिटी I one है, दूसरे के कारण आई टू है, तो क्या होगा relation I two by I one का, टू या फोर? ऋषभ बताना क्या होगा?
फोर होगा सर।
ऋषभ ने कहा फोर होगा। तो ये जो slit है ना, ये साइड में लिखना है, Lloyd मिरर एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड नहीं है, ये है, अभी बता दिया, ये अलग से बत-, लिख लेना। फोर होगा, रीजन इज कि इधर जो इंटेंसिटी जो लाइट का है, जो इंसिडेंट करवाया है, अब ये सिर्फ पाई आर स्क्वायर एरिया से जो लाइट पास हो रहा है, इतने एरिया से जो पास हुआ वही सारा लाइट इधर डिस्ट्रीब्यूट होगा, और यहाँ पे पाई इंटू टू आर का होल स्क्वायर से पास होगा। मतलब इससे फोर टाइम्स एरिया ज़्यादा है, मतलब यहाँ से जितना लाइट जा रहा है एनर्जी, उससे फोर टाइम्स एनर्जी ज्यादा जा रहा है, इसलिए इंटेंसिटी आई टू का आई वन से फोर टाइम्स होगा। क्लियर? अगर ऐसा सवाल दे दिया तो कहेगा कि central maxima का इंटेंसिटी और फर्स्ट मिनिमा का इंटेंसिटी, क्या first minima complete dark minima होगा क्या इस केस में?
नहीं।
तेजस्वी बताना कि डार्क मिनिमा होगा क्या कंप्लीट, क्या नलीफाई कर पाएगा? I one I two equal नहीं, मिनिमा पे कितना होता था? Root I two minus root I one का स्क्वायर होता था, इक्वल नहीं है। और मैक्सिमा पे होता था root I two plus root I one. तो ये सवाल पूछेगा, slit जो है ऐसे शेप का है, तो मैक्सिमा और मिनिमा का रेशियो क्या है इंटेंसिटी का, एंड यू आर कैपेबल, हमने इतना पढ़ा दिया। बात समझ में आई?
सर ये लास्ट एक और बार बताना, वो समझ में नहीं आ रहा आप क्या पूछ रहे हो।
अरे मैंने कहा कि जहाँ मैक्सिमा होगा वहाँ पे इंटेंसिटी कितना होगा? कितना छोटी सी चीज तो है यार, मैक्सिमा पे इतना होगा ना?
हाँ सर।
ये फॉर्मूला याद है कि भूल गए? अरे फोर आई नॉट यही याद है।
नहीं याद।
और मिनिमा पे कितना होगा? जीरो नहीं होगा।
Root minus I one minus root I one.
तो यही पूछ रहा हूँ कि I max maxima का और मिनिमा का इंटेंसिटी का रेशियो क्या होगा, ये पूछेगा, तो हमने ये बता दिया। अब कहानी अब अगर बता रहे हैं तो यहीं पे स्टार्ट कर देता हूँ और भी चीज। बच्चों अभी जो ये पिन होल था, YDSE जो हुआ था वो पिन होल से किया, लेकिन एक्सपेरिमेंट ऐसे भी करते हैं, पिन होल के जगह पे लीनियर slit बनाते हैं, ऐसे ब्लेड लिया, ऐसे कट किया और एक से लाइन कार्डबोर्ड को ऐसे कट कर दिया। पिन होल के जगह पे ये क्या है, स्लिट्स जो है वो लीनियर slit है ऑफ विड्थ, देखो ये कॉन्सेप्ट भी बता दिया, ऑफ विड्थ डब्ल्यू, इसका भी डब्ल्यू और इसका भी डब्ल्यू है ना, और इसके बीच का डिस्टेंस जो है वो स्मॉल डी जो लेते थे। सो इस केस में जो यहाँ पे स्क्रीन होगा बच्चों, तो स्क्रीन पे अगर इससे इंटेंसिटी आई I one आ रहा है तो दूसरे से भी I one ही आएगा, लीनियर slit है तो। लेकिन अगर एक का डब्ल्यू कर दिया और दूसरे का टू डब्ल्यू कर दिया, तो एक का अगर I one है तो दूसरे का I two, I two is equal to कितना I one,
Two.
कितना होगा? कॉन्फिडेंस से बताओ यार। लेंथ टू हो जाएगा क्योंकि ये कर दिया।
Two.
तो देखो इतना छोटा सा चीज मैंने इतना टाइम लेके बताया, तो कम से कम आप गलत मत करना, और पढ़ा दिया मैंने। जनरली ये सारी चीज टीचर्स, हर टीचर्स नहीं बताते छोटे छोटे पॉइंट्स, मैं इतने सारे पॉइंट्स बता दिया। चलो अब हम बात करते हैं ये, चलो ये भी हमारा पॉइंट बताया था, बता दिया। आगे बढ़ते हैं। हमने लिखा था Lloyd मिरर एक्सपेरिमेंट। Lloyd का स्पेलिंग में भी गलत हो तो बच्चों ये समझा रहा था कि जब YDSE हुआ ना, तो उन्होंने जो सिंगल सोर्स से दो सोर्स बनाया, डबल सोर्स बनाया, कोहेरेंट सोर्स बनाया, तो there are many other scientist started to make two coherent source by different different technique. उसमें से एक Lloyd भी थे जिन्होंने एक टेक्निक यूज किया। उन्होंने क्या टेक्निक यूज किया कि एक प्लेन मिरर लिया और ये स्क्रीन लिया। He has taken a plane mirror और एक सोर्स को, बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी बता रहा हूं, एक सोर्स को उन्होंने जस्ट ऊपर रख दिया प्लेन मिरर से एच डिस्टेंस पे, और इधर ले लिया स्क्रीन। अब बताना स्क्रीन के किसी पॉइंट पी पे लाइट वेव दो तरीके से पहुंचेगा, एक डायरेक्टली और एक आफ्टर रिफ्लेक्शन। पहुंचेगा कि नहीं? और ये दोनों लाइट वेव कहां से निकल रहा है? सेम सोर्स से निकल रहा है, ये मोनोक्रोमेटिक सोर्स है।
अब बताओ क्या ये दोनों वेव जो पहुँचा है वो क्या सेम डिस्टेंस ट्रेवल करके चला है, सेम पाथ ट्रेवल करके चला है, क्या सेम फेज में पहुँच रहा है?
नहीं, डिफरेंट फेज में पहुंचेगा।
दोनों ने अलग-अलग पाथ चला है, इसलिए वो दोनों अलग-अलग फेज में पहुँच रहा है। अब इन दोनों के बीच में कुछ पाथ डिफरेंस होगा। अब पाथ डिफरेंस अगर मान लो लैम्डा का हुआ है ना, टू लैम्डा का हुआ, थ्री लैम्डा का हुआ, ऐसे जो भी होगा तो कहीं पे मैक्सिमा बनेगा और कहीं पे मिनिमा बनेगा डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे। क्या तेजस ये क्लियर हुआ? बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी चल रहा है, कोई एग्जिट नहीं करेगा।
यस सर, क्लियर है।
हाँ, so there will be maxima and minima because अलग-अलग पॉइंट पे आएगा। कहोगे सर इसमें दो सोर्स कहाँ है? है तो एक ही सोर्स, बट ये लाइट वेव कहाँ से आते दिखेगा? ये लाइट वेव यहाँ से आते दिखेगा। इसका इमेज एस डैश कितना नीचे बनेगा? एच नीचे।
H hat
तो ये क्या YDSC जैसा ही नहीं हो गया?
जितनी
ये भी,
हाँ सर।
ये भी YDSC जैसा हो गया, लेकिन उसका जो डी था इसका ये वाला डी है, कैपिटल डी, सोर्स से स्क्रीन का डिस्टेंस, इसका एच है, वहाँ पे जो डी था वो यहाँ पे क्या रोल प्ले करेगा? डी के जगह पे यहाँ क्या लिखूँगा,
two H.
है ना, और ये पोजीशन हो जाएगा angular position, different different positions पे मैक्सिमा और मिनिमा बनेगा। गौरव क्लियर? गौरव कनेक्टेड हो कि नहीं? गौरव एग्जिट कर गया। वेदांत भाई, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि ये ध्यान से सुनना है, इसमें कोई एग्जिट नहीं करना, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ। मैं बात करता हूँ इस पॉइंट की, कहाँ पे जस्ट सेंट्रल पॉइंट जो वहाँ पे था उस समय, वो पॉइंट, मतलब ये point just, just above the intersection point of the mirror and screen. कोई गेस करेगा कि यहाँ पे क्या बनेगा?
मैक्सिमा या मिनिमा? बच्चों यहाँ पे दो लाइट पे पहुँच रहा है, एक डायरेक्टली और दूसरा भी ऑलमोस्ट डायरेक्टली, लेकिन जस्ट पहुँचने से जस्ट पहले मिरर पे इंसिडेंट होता है और रिफ्लेक्ट हो जाता है। तो दोनों का पे पाथ तो लगभग same, almost same, geometrical path दोनों का सेम है। तो क्या गेस करोगे तेजस, यहाँ पे क्या बनना चाहिए?
मैक्सिमा बनना चाहिए।
मैक्सिमा बनना चाहिए। लेकिन अब मैं इतना बोल रहा हूँ तो सर्टेनली तुम सोच रहे हो कुछ तो गड़बड़ है,
Internal maximum.
Sir ये लास्ट पॉइंट एक और बार रिपीट करो ना, ये मैक्सिमा मिनिमा।
कुछ तो। मैंने कहा कि ये इंटरसेक्शन पॉइंट की बात कर रहे हैं, एक लाइट वेव डायरेक्टली आया और एक जस्ट पहुँचने से जस्ट पहले रिफ्लेक्ट होकर वहाँ पहुँच रहा है। देखो छोटा सा डायग्राम ड्रॉ किया, तो ज्योमेट्रिकली दोनों लगभग बराबर पाथ चला है। ऋषभ पता है यहाँ क्या बनता है?
नहीं सर।
यहाँ मिनिमा बनता है, बनना चाहिए था मैक्सिमा लेकिन बनता है मिनिमा। कोई गेस, एनी गेस? क्या चेंज आया, क्या डिफरेंस है? पाथ तो दोनों ने इक्वल चला है, तो डेल्टा एक्स तो जीरो है, देयर इज नो डाउट। और कहोगे सर डेल्टा एक्स जब जीरो है तो देयर शुड बी मैक्सिमा। लेकिन याद करो मैंने बहुत पहले मैंने शुरुआत में बताया था कि मैक्सिमा होने के लिए क्या होना चाहिए, delta phi should be two n pi, this is the basic. Delta x is equal to n lambda basic नहीं है, बेसिक क्या है ये है। याद आया कुछ मैंने बताया था ये? कहोगे सर इससे क्या रोल है, यहाँ पे क्या रोल है, क्यों इतना इलोंगेट कर रहे हो चीजों को? बच्चों एक्चुअली यहाँ पे ना रिफ्लेक्शन हो रहा है, एक लाइट वेव सीधे गया और एक लाइट वेव रिफ्लेक्ट हुआ है। मतलब अगर ये मिनिमा हो रहा है इसका मतलब दोनों के बीच का फेज डिफरेंस होगा और फेज डिफरेंस पाई होगा, और ये फेज डिफरेंस कहाँ से जनरेट हुआ है, ड्यू टू रिफ्लेक्शन। मतलब अगर वेव रिफ्लेक्ट होता है तो ड्यू टू रिफ्लेक्शन भी उसमें फेज चेंज होता है, एंड फेज चेंज कितना होता है, पाई का। और मैं अब बता देता हूँ, सारे बच्चे ध्यान सुनना, वेव मैंने बताया था और कहा था वहाँ पे कि वेव में ध्यान रखना, अगर फिक्स्ड एंड से रिफ्लेक्ट होता था, फिक्स्ड एंड से, तो फेज चेंज पाई का होता था कि नहीं वेव का, और फ्री एंड से रिफ्लेक्ट होता था तो फेज चेंज जीरो होता था। याद आ रहा है कुछ? और मैंने ऐसे लिया था, ये लाइट स्ट्रिंग और ये हैवी स्ट्रिंग, अगर वेव यहाँ पे आ रहा है तो ट्रांसमिशन में तो कोई फेज चेंज नहीं, लेकिन रिफ्लेक्शन में फेज चेंज हो जाएगा। इस केस में किसमें, लाइट स्ट्रिंग से हैवी स्ट्रिंग में जा रहा है। हैवी का मतलब यहाँ पे स्पीड कम है। तो अगर हम मीडियम की बात करें कि ये म्यू वन है और ये म्यू टू है, और let's mu two is greater than mu one, तो अगर एक लाइट वेव, सारे बच्चे ध्यान से सुनना, अगर एक लाइट वेव आया और रिफ्लेक्ट हुआ है तो ये हो गया बच्चों डेंसर, ये हो गया रेयरर, मतलब ये हैवी स्ट्रिंग जैसा बिहेव करेगा और ये लाइट स्ट्रिंग जैसा बिहेव करेगा। लाइट स्ट्रिंग में स्पीड ज्यादा होता है स्ट्रिंग का, तो इसमें फेज चेंज पाई का होगा, जैसा ही वहां पे होता था वैसा ही यहाँ पे। लेकिन ट्रांसमिट किया नो फेज चेंज। और अगर म्यू टू ग्रेटर है म्यू वन छोटा है, डेंसर से डेंसर में गया लाइट वेव, ये रेयरर है, नो फेज चेंज। क्योंकि मैंने ऐसे बताया था ये हैवी स्ट्रिंग है और ये लाइट स्ट्रिंग, वेव अगर ऐसे ट्रेवल किया है, मैं फास्ट बता रहा हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है और बहुत प्यार से बताया था और कहा था कि इसकी जरूरत पड़ेगी। सॉरी, किसी को याद आया क्या ये सारी कहानी? अगर रिफ्लेक्ट होगा इस केस में तो फेज चेंज नहीं होगा। ये पूरा डायग्राम ड्रॉ किया हुआ था। जिसको नहीं याद आई तो तुम जानो वेव वाला चैप्टर देख लेना। तो same thing will happen in light and this is the experimental proof. इसी से कहेंगे कि yes due to reflection there is a phase change, क्योंकि ग्लास से रिफ्लेक्ट हुआ है, एयर से ग्लास पे गया है, रेयरर से डेंसर मीडियम से रिफ्लेक्ट हुआ है रेयरर में ही, इसलिए फेज चेंज होगा। तो बच्चों यहाँ पे ये हो गया। अब बताओ, अब तुम गेस कर सकते हो कि जितना जितना डिस्टेंस जो पहले पॉइंट्स मैक्सिमा का था वो मिनिमा हो जाएगा और जो मिनिमा का था वो मैक्सिमा हो जाएगा। सो मैक्सिमा के लिए कौन सा फॉर्मूला हो जाएगा? मैक्सिमा के लिए हो जाएगा lambda D by two D into two N plus one. और मिनिमा के लिए कौन सा हो जाएगा? लैम्डा डी बाई डी। लेकिन डी यहाँ पे क्या पुट करेंगे? टू एच। बताओ ये Lloyd मिरर एक्सपेरिमेंट पूरा क्लियर है या नहीं?
क्या ये समझा?
एक और बार बताओ ना सर।
कहाँ पे?
वो स्मॉल डी कैसे निकाला? डायग्राम थोड़ा कंफ्यूजन।
ये ए है और ये डेविएशन जो हुआ ये मतलब दो बार दिखा दिया है, मतलब दोनों मिला के नेट डेविएशन डेल्टा है। तो arc length is equal to क्या होता है? Radius into theta, A into delta. ये एस वन है, ठीक है, ये भी डेल्टा है, ऐसे ही बता सकते हो। दिस इज ए, मतलब ये तो बहुत थिन, थिन प्रिज्म है, तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सेम ही है, देखने में ये बड़ा लग रहा है, तो ये हो जाएगा ए इंटू डेल्टा। समझा क्या?
हाँ सर।
नहीं समझा, कोई बात नहीं, दोबारा देखोगे समझ में आ जाएगा। तो अभी हमने कुछ कुछ थ्योरी आज आगे बढ़ाया, बाय प्रिज्म डिस्कस कर लिया, और पढ़ना है क्या थक गए? श्रेयस बताओ, थक गए और पढ़ाऊं आगे बढ़ाऊं? शीतोष ने कहा काफी है। बच्चों जो नेक्स्ट हमने डिस्कस करना है, एक चीज और बता देता हूँ, उसके बाद छोटा सा चीज है, उसके बाद छोड़ देता हूँ।
एक छोटा सा चीज बता रहा हूं, उसके बाद छोड़ रहा हूं। लाइट रेज एस से निकला, पॉइंट सोर्स है, और इसका इमेज कहीं यहाँ बन रहा है। अगर ये जो एस से निकला और सारे के सारे लाइट रेज आई पे पहुंच रहे हैं, तो देर आर थ्री रेज जो हमने दिखाया है, रे वन, रे टू और रेज थ्री। यहां से निकला, यहीं पहुंच रहा है। अगर ये यहीं पहुंच रहा है बच्चों, तो तीनों ने ज्योमेट्रिकली अलग पाथ चला है, बट ऑप्टिकली दो तीनों का सेम पाथ ट्रेवल किया होगा। Same optical path all the three have travel, same optical path for all the three ray in the diagram, है ना? कहोगे सर ऐसा कैसे हो सकता है, ये ज्यादा डिस्टेंस चला है। देखो यहाँ पे ये डिस्टेंस ज्योमेट्रिकली सबसे कम चला है वन, लेकिन ये सबसे ज्यादा दूर चला है म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले मीडियम में। ये थोड़ा ज्यादा चला है ज्योमेट्रिकली बट ऑप्टिकली थोड़ा कम चला है। ये ज्योमेट्रिकली और ज्यादा चला है, सॉरी म्यू में ये कम चला है, ये और भी कम चला है, तो ये कंपनसेट कर रहा है। तुम कहोगे कि सर ऐसा हो सकता है क्या, यहाँ से जो जाए ऊपर से जाए और फिर यहाँ पहुंच जाए? एक्चुअली में अगर तुम एबरेशंस पढ़ोगे, डिफेक्ट्स पढ़ोगे, तो जैसे एस का इमेज मैं कहता हूं कि आई पे बनता है, तो वो सारे पैराक्सियल रे के कॉरेस्पॉन्डिंग बनता है आई पे, एक पॉइंट पे। If you consider this rays, तो ये एग्जैक्टली यहाँ नहीं जाएगा, ये रेज ना कहीं और जाता है, एबरेशंस इसको कहते हैं, है ना। तो ये एग्जैक्टली ऐसा नहीं आएगा, लेकिन जो रेज यहाँ पे पहुंच रहा है तीनों का ऑप्टिकल पाथ सेम होगा। All have travel same optical path, all have same phase change हुआ होगा। तो ये भी एक कॉन्सेप्ट है, ठीक है। सो नेक्स्ट में जो पढ़ना है हमें, जो थ्योरी बचा हुआ है, न्यूटन्स रिंग एक्सपेरिमेंट और सबसे इंपॉर्टेंट थिन फिल्म interference, thin film interference. लेकिन इसका सवाल पता नहीं तुम्हारे बुकलेट में है कि नहीं, ये पढ़ाना है जेई एडवांस के सिलेबस में है, तो कल हम लोग इसको करेंगे कंप्लीट। तो कल हमारा जेई एडवांस का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा पूरा, मतलब हर तरह तरीके से। और कल हम डिस्कशन भी रखेंगे, तो कल हमारा मोस्टली डिस्कशन होगा हमारा Wave optics बुकलेट का। तो आज जाके सारा ट्राई करो, जितना होता है ट्राई करो Wave optics.
Sir J R के।